Hello everyone, according to Times of India, Government of India planning NEET 2025 conducting in two phases. जी हाँ, ठीक जैसे जे डबल ई का प्री एंड मेंस एग्जाम होता है दो फेजेस में, वैसे ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चाहती है कि नीट यूजी जो 2025 है वो भी दो फेजेस में कंडक्ट कराए। आपको पता है बहुत सारे स्कैम निकल के आ रहे हैं, बहुत सारे डाउट क्रिएट हो रहे हैं nta पर, तो चाहती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कि नीट भी ठीक जे डबल ई की तरह दो फेजेस में कंडक्ट कराया जाए। तो जो दो फेज होंगे उनके अलग-अलग नाम होंगे। जो पहला फेज होगा उसका नाम होगा नीट यूजी प्री और जो दूसरा फेज होगा उसका नाम होगा नीट यूजी मेंस। और ये दोनों ही एग्जाम डिफरेंट तरीके से और डिफरेंट बॉडीज के थ्रू कंडक्ट कराए जाएंगे। जो नीट यूजी प्री है उसे nta कंडक्ट कराएगा और ये पेन एंड पेपर बेस्ड होगा जैसे कि अभी एग्जाम होता है। वाइल जो नीट यूजी मेंस होगा उसे सीबीएसई या फिर एनबीई यानी कि नेशनल बोर्ड ऑफ एजुकेशन ये कंडक्ट करा सकते हैं। देखिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, अगर आपको डर लगता है इस चीज़ से कि पेपर पैटर्न चेंज हो जाएगा तो याद रखिए किसी एक इंडिविजुअल पर्सन के लिए चेंज नहीं होगा, सभी के लिए होगा, ठीक है। और इससे बिल्कुल आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि पेपर कैसा होगा कैसा नहीं होगा। सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि क्या nta पर हमारा भरोसा रहता है या नहीं, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान दीजिए। दूसरी बात, आपकी प्रिपरेशन किस लेवल की है। सिलेक्शन एक्चुअल में आपके पढ़ने से होगा, ये सोचने पर नहीं कि पेपर कैसा होगा कैसा नहीं होगा। क्लियर है? तो मेरी बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप अपनी पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, टाइम से अपनी स्टडी करिए, हर एक क्वेश्चन सॉल्व करिए। कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं उस पर्टिकुलर टॉपिक पर वीडियो आपको बनाकर प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी इसी तरह की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं आप PRADEEPS Biology को।